सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल बारह दिसंबर यानी कि सोमवार को निफ़्टी बैंक निफ़्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में दोस्तों ऑप्शन चैन भी देखेंगे निफ़्टी बैंक निफ़्टी की कल के लिए, ताकि हमको क्रूशियल लेवल का पता लग जाए और काफ़ी हेल्प हो हमको कल एक प्रॉफिटेबल ट्रेड लेने में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। अब दोस्तों देखिए कल की मैं आपको हिस्ट्री बताता हूँ। लास्ट टाइम हमने क्या डिस्कस किया था, मैंने आपको क्लियर कट बोला था कि अगर ऐसी मार्केट में गैप अप ओपन हो जाए तो मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। लेकिन हुआ क्या, इस इस कैंडल में हमने क्या किया, इस कैंडल में यहाँ से हमने पुट साइड मैंने आपको एक स्टडी दिया TELEGRAM पे पेपर ट्रेड करने के लिए। तो जब ये बैंक निफ़्टी इतना सा ऊपर गई, यानी कि ये दो कैंडल जब हरी बनी, तो मुझे बहुत सारे लोग ट्रोल करने आ गए, अरे भाई मरवा दिया तूने, ये कर दिया तूने, वो कर दिया, क्या लॉजिक है, आज इतनी बुलिश मार्केट दिख रही है, दिन का हाई तोड़ दिया, आप क्या मतलब है आप पुट साइड जा रहे हो। और जब ये मार्केट गिरी ना, मैंने बोला कि भाई जिसको रुकना है मेरे साथ रुके वरना निकल जाए, सीधी सी बात है। लेकिन जब ये मार्केट गिरी तो सभी वही लोग जो टांग खींच रहे थे वो आए फिर बोलने कि ये कैसे हुआ, मतलब आपने कैसे बताया, कैसे पता किया। अरे भाई आप कल की वीडियो देखिए, आप हमेशा टिप्स के पीछे भागते रहते हो, हमेशा ये सोचते रहते हो कभी कहाँ से कॉल मिल जाए, कभी कहाँ से पुट मिल जाए। ऐसे कभी शेयर मार्केट में प्रॉफिट नहीं होगा। अगर आप कल का उस दिन का एक दिन पहले का एनालिसिस का वीडियो देखते तो मैंने आपको एक चीज़ एग्जाम्पल दे के समझाई थी कि भाई जो ये मोमेंटम था एक्सपायरी वाले दिन का, अगर आपने यहाँ से कॉल होल्ड किया है या फिर यहाँ से कॉल होल्ड किया है, फिर यहाँ से कॉल होल्ड किया है, अगर आपको अगले दिन डायरेक्ट गैप अप मिल रहा है, प्लस दोस्तों सबसे बड़ा point market all time high पे है, अगर आपको ये दोनों चीज़ें इतना अच्छा खासा आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो आप क्या बुक नहीं करोगे क्या? सभी बुक करेंगे। तो सभी ने बुक किया और प्रॉफिट बुकिंग आई। मेरा बिल्कुल प्लान ऑफ एक्शन बिल्कुल क्लियर था, आपको भी बिल्कुल क्लियर बताया था और मैंने सुबह सुबह के व्यू में भी दोस्तों बिल्कुल क्लियर बोला था। देखिए नौ तारीख का व्यू है दोस्तों, आज मार्केट हल्की गैप अप ओपन हो सकती है, डेटा अभी तक भले ही पॉजिटिव है लेकिन कभी भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, इसलिए कि ऊपर के लेवल पर एक दो नेगेटिव कैंडल बनते ही गिरावट हो सकती है। ये मैंने बिल्कुल क्लियर बोला था और फिर मैंने ये स्टडी पोस्ट किया था पुट का पेपर ट्रेड करने के लिए। अब दोस्तों जिसको स्टडी के अनुसार चलना है, जिसको स्ट्रेटजी के अनुसार चलना है, उनको तो मैं क्या ही बोलूँ भाई, लाइक कर देना वीडियो को और कमेंट करके बताना आपको कैसा समझ में आया या नहीं आया और प्रॉफिट बुक किया है नहीं किया। और बाकी भाई आप रहो कॉल टिप्स के भरोसे, कब तक रहोगे देखते हैं, जब फंड साफ हो जाएगा फिर क्या करोगे। लेकिन चलिए अब देखते हैं कल का कैसा मोमेंटम हो सकता है। मैं बिल्कुल एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों इस वीडियो में आपको बिल्कुल क्लियर, जो मैं सोच रहा हूं मैं बिल्कुल प्लानिंग करने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि मैं अभी नेगेटिव हूं, कल के लिए भी थोड़ा सा नेगेटिव हूं मार्केट में, लेकिन कब हूं वो मैं अभी बताऊंगा आपको। तो बैंक निफ़्टी की जो क्लोजिंग आई है दोस्तों वो आई है तैंतालीस हज़ार छः सौ तीस के आसपास, ठीक है, क्लोजिंग आई। तो पुट साइड कॉल साइड हम कब जाएंगे, सीधी सी बात है भाई। देखिए जहां से सेलिंग हैपनिंग हुआ, ये वाला एरिया है सेलिंग हैपनिंग का तैंतालीस हज़ार आठ सौ से लेके तैंतालीस हज़ार सात सौ तीस चालीस के बीच में ये वाला एरिया एक सेलिंग हैपनिंग हुई है। तो यहाँ से हम पुट साइड प्लान करेंगे अगर यहाँ पे हमको एक नेगेटिव कैंडल मिलती है तो। लेकिन अगर इसके ऊपर निकलती है तो हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं, लेकिन वो कब करेंगे, फ्लैट ओपन हो, फ्लैट ओपन होने के बाद तैंतालीस हज़ार सात सौ अस्सी आठ सौ के लेवल को ब्रेक करे, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाए, पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, वन is to हमारा टारगेट हो जाएगा। हम क्या करेंगे, कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन जो दोस्तों एक चीज़ याद रखना, कॉल मैं कैसे प्लानिंग कर रहा हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अगर आप पुट साइड प्लानिंग करोगे, कॉल साइड प्लानिंग करोगे, बहुत छोटे टारगेट आपको दिख रहे होंगे क्योंकि मार्केट ऊपर की साइड ऑल टाइम हाई पे है, नीचे आपको दो सौ दिन का मूविंग एवरेज दिख रहा है, तो आपको बड़े स्पेस नहीं दिख रहा है मार्केट में। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, अगर देखिए फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन होने के बाद हम पुट साइड कब जाएंगे, जब तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल ब्रेक होगा नीचे की साइड, हल्का सा रीटेस्ट होगा। रीटेस्ट जरूर याद रखना, इस रेंज में रुकनी चाहिए मार्केट आने के बाद, यानी कि फ्लैट ओपन हो, यहाँ पे रुके थोड़ी सी देर तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास और फिर ब्रेकडाउन दे तैंतालीस हज़ार चार सौ अस्सी का, ठीक है। तो निकलते हैं तो तीस चालीस पॉइंट सॉरी पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट हमारा दो सौ दिन का मूविंग एवरेज यानी कि तैंतालीस हज़ार दो सौ पचास का पुट साइड हो जाना चाहिए। लेकिन ये भी छोटा टारगेट है, ये भी छोटा टारगेट है, बड़ा टारगेट आपको कब मिल सकता है और मैं कब प्लानिंग कर रहा हूँ दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा इस बात को। मैं सोच रहा हूँ हो भी सकता है कल के लिए बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन हो या फिर हल्की फुल्की या गैप डाउन या गैप अप ओपन हो। इस रेंज में ओपन होने के बाद बैंक निफ़्टी हल्का सा ऊपर जाए, ऊपर जाने के बाद जो ये ऑल टाइम हाई का और तैंतालीस हज़ार आठ सौ का जो लेवल है, इस रेंज में हमको चाहिए बस एक ऐसी कैंडल जो ये यहाँ पे बनी है ना, इस टाइप की रेड कलर की एक नेगेटिव कैंडल चाहिए। कैसे हम प्लानिंग रहेगी, फ्लैट ओपन होने के बाद हल्की सी या फिर हल्की सी गैप ओपन होने के बाद या गैप डाउन ओपन होने के बाद यहाँ पे गई, इस रेंज में आने के बाद हमको एक नेगेटिव कैंडल बनी। <clears throat> देखिए बहुत देर तक साइडवेज रह सकती है, यानी कि यहाँ पे जाने के बाद बहुत देर तक साइडवेज रह सकती है बैंक निफ़्टी, साइडवेज रहे क्योंकि रेसिस्टेंस है, ठीक है। तो साइडवेज रहने के बाद जब इस जोन का ब्रेकडाउन होगा, यहाँ पे साइडवेज हुई, जब इस जोन का ब्रेकडाउन होगा तो बहुत बड़ा दोस्तों हमको टारगेट पुट साइड देखने को मिल सकता है। और ये कब मिल सकता है, ए, मेरे ख्याल से बारह बजे के बाद मिल सकता है, यानी कि बारह बजे के बाद मार्केट में चाहे मार्केट बुलिश हो या फिर टाइम स्पेंड करे, और फिर बारह बजे के बाद हो सकता है आपको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के, और थोड़ा सा टारगेट हमारा बड़ा हो जाएगा, यानी कि तीन सौ चार सौ पॉइंट का हमारा टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। ये मेरी दोस्तों पर्सनल प्लानिंग है कि मार्केट यहाँ से इधर जाए, यहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज हो, साइडवेज होने के बाद ब्रेकडाउन दे उस लेवल का। अगर अब ऊपर की साइड ब्रेकडाउन देती है बहुत मुश्किल चांस है, वेल एंड गुड अगर ऊपर की साइड देती हो हम ऊपर की साइड, लेकिन थोड़ा सा क्वांटिटी कम रखेंगे क्योंकि ऑल टाइम हाई पे। अगर नीचे की साइड ब्रेकडाउन देती तो हम क्वांटिटी भी साथ में मैं लेके चल सकता हूँ अपनी बड़ी सी, और एक अच्छा टारगेट हमको, बड़ा टारगेट, और रिस्क रिवार्ड हमारा बहुत छोटा हो जाएगा ना, स्टॉप लॉस बहुत छोटा हो जाएगा। ऑल टाइम का हाई के ऊपर एक कैंडल क्लोज आ जाएगी तो हमारा बिल्कुल छोटा सा मुश्किल से चालीस पॉइंट का भी स्टॉप लॉस नहीं रहेगा। तो ये दोस्तों मैं प्लानिंग कर रहा हूँ कल बैंक निफ़्टी की। अगर गैप डाउन गैप ओपन होती है, देखिए गैप ओपन होती है तो बिल्कुल आज की तरह प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। एक नेगेटिव कैंडल बनी, हम नौ तीस का वाली स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे। जैसे दिन का लो टूटेगा, जैसे यहाँ पे टूटा था, दिन का लो टूटने के बाद दिन का हाई स्टॉप लॉस रहेगा और सौ दो सौ पॉइंट का हमारा पुट साइड का टारगेट हो जाएगा। अगर हल्की फुल्की गैप अप ओपन होती है इस किसी रेंज में और बुलिश कैंडल बना के दिन का हाई और ऑल टाइम हाई अगर ब्रेक कर रही है तो फिर हम दिन का लो स्टॉप लॉस डालेंगे और वन is to to हमारा टारगेट हो जाएगा, तकरीबन सौ डेढ़ सौ पॉइंट का हमारा कॉल साइड का टारगेट हो जाएगा। गैप डाउन की सिचुएशन में दोस्तों क्या करेंगे, एक चीज़ याद रखना, दो सौ दिन की जो मूविंग एवरेज है वो है तैंतालीस हज़ार तीन सौ के आसपास, ठीक है। अगर यहाँ पे गैप डाउन ओपन होती है इस दो सौ दिन की मूविंग एवरेज के आसपास तो यहाँ से फिर रिकवरी आ सकती है। आप थोड़ा सा रिकवरी प्लान कर सकते हो, यानी कि पचास पहली कैंडल का आप मार्क कर लेना, पंद्रह मिनट की पहली कैंडल को दिन का हाई और लो मार्क करके उसका लो स्टॉप लॉस रहेगा और जब दिन का हाई टूटेगा तो तीन सौ दो सौ पॉइंट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर गैप डाउन ओपन हो गए, गलती से पचास दिन दो सौ दिन की मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज देना शुरू कर देती है मार्केट, इसके नीचे जाना शुरू कर देती है, तो इस दो सौ दिन की मूविंग एवरेज के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस डाल देंगे और सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का हमारा पुट साइड का टारगेट हो जाएगा, हम प्लानिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ वो स्टडी, पी सी आर डेटा भी मैं अपडेट करता रहता हूँ, बहुत सारी स्टडी पोस्ट करता रहता हूँ TELEGRAM पे। एक चीज़ याद रखना, ये कोई रियल ट्रेड या कॉल टिप्स नहीं है दोस्तों, ये केवल पेपर ट्रेड के लिए, ताकि आपको एग्जिट एंट्री टारगेट कब बुक करना चाहिए, पेपर ट्रेड करके आपको एक्सपीरियंस हो सके और आपको नॉलेज मिल सके कि जो स्टडी आई है वो किस लॉजिक से आई है, क्योंकि हर स्टडी में लॉजिक अगर मैं बताऊंगा तो आपके ना अच्छे तरीके से आप प्रिपेयर हो जाओगे। अब ये थोड़ी है कि नौ तीस पे स्टडी डाल दी और नौ इकतीस पे सारे टारगेट हिट, ये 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 रॉकेट उड़ा दिए, क्या मतलब है बीस तीस पॉइंट का और ये एक ही मिनट में सब कुछ करें, वो अपने बस की बात नहीं है। अगर आप देखोगे तो ये पहले भी गई थी, मैंने जब ये स्टडी पोस्ट किया तो भी दो सौ चौदह का आई था, लेकिन मैंने अपडेट नहीं दिया भाई। अगर कोई रॉकेट गैंग वाला, वाला होता तो बीस पच्चीस पॉइंट में तो बूम बूम ब्लास्ट करके चला जाता, अपना कोई मतलब नहीं है। ए, फिर दोबारा जब गई साढ़े दस बजे के आसपास तब मैंने बोला, और फिर मैंने दूसरी बार क्या बोला, बुलिश तो नहीं हो गए ना, जब ये गिरावट आई ना तब बोला था। और मैंने, अगर मैं आपको दिखाऊं, मैंने एक स्टडी स्टूडेंट ग्रुप में एक NIFTY की, इसने भाई फंड तीन गुना किए स्टडी ने, NIFTY में भी पुट साइड थे हम। और देखिए ए, कितने बजे की बात है, बारह छत्तीस पे मैंने प्रैक्टिस ग्रुप का एक स्क्रीनशॉट डाला था। कुछ स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था जब मार्केट ऑल टाइम हाई के ब्रेक कर रही थी तो सर क्या करना, मैं बोला भाई मार्केट चाहे किधर भी जाए मैं आज बुलिश नहीं हूँ, ये भी ये बात मैंने बिल्कुल क्लियर बोल दी थी, ठीक है। और ये स्टडी ने हमारा अगर आप देखोगे तो हाई कितना लगाया, एक मिनट, तीन सौ पचास का। भाई बताओ, इसलिए बोलता हूं दोस्तों सेटअप के अनुसार चलिए, एक आध स्टॉप लॉस दीजिए, लेगी मार्केट, वो नहीं मानने वाली, वो तो लेगी एक आध बार, ठीक है। लेकिन जब आपको प्रॉफिट दोगे तो ह्यूज प्रॉफिट होगा, बहुत बड़ा प्रॉफिट होगा, और सिस्टम के अनुसार स्ट्रेटेजी के अनुसार चलोगे तो बहुत बढ़िया आप प्रॉफिट बना सकते हो। आप मुझे अगर दोस्तों TELEGRAM पे फॉलो करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा। देखिए ये सौ परसेंट फ्री चैनल है और अगर आप सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से आपको बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिल जाएंगे, ठीक है। तो ज्वाइन नहीं करना है फ्रॉड चैनल को, उनके सब्सक्राइबर हो सकता है हमसे ज़्यादा मिल जाए, लेकिन वो बोट सब्सक्राइबर, उनकी पोस्ट पर इतने पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार पोस्ट पर व्यूज़ नहीं मिलेंगे कुछ, क्योंकि बोट सब्सक्राइबर है। एक चीज़ याद रखना दोस्तों, कुछ इतने कॉपी चैनल हैं कि जो ये मैंने ऑडियो डाल रखे ना, इसको भी अपने चैनल वहाँ पे ऐसे का ऐसे कॉपी कर देते हैं, फॉरवर्ड कर देते हैं, डाउनलोड करके। तो रिक्वेस्ट है ये सब देख के आप फ्रॉड चैनल को ज्वाइन ना करें। मेरा कोई व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है, मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है, मैं कोई कॉल टिप्स नहीं देता हूँ और <clears throat> ना मेरा वीकली मंथली ऐसा कोई प्लान नहीं है, ना ही आपको वीकली धमाका ऑफर ऐसा चल रहा है ग्रुप ज्वाइन कर लो ऐसा इस ग्रुप में आपको कोई पोस्ट मिलेगी, ना ही प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट मिलेगी। सिंपल सा ग्रुप है। तो प्लीज़ मेरे नाम से किसी को एक पैसा ना दें और ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन करें। और काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिला है। टिप्स लेने ना आए, केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियो, एजुकेशन पर्पज़ के लिए मैं वो टेलीग्राम चैनल है और कोई टिप्स एडवाइस नहीं है भाई। सीखो, सीखोगे तो लाइफ टाइम काम आएगा, टिप्स ज़्यादा दिनों तक काम नहीं आएंगे। और टिप्स भी फॉलो करते हो तो सीखना ज़रूरी है। एक चीज़ दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर ये हो गया, सुबह सुबह दो हज़ार का प्रॉफिट था, अब लॉस हो गया, शाम को आते आते। देखिए आप सभी की गलती क्या है, आप ना सुबह बैठ जाते हो मार्केट के सामने पाँच या पंद्रह मिनट का चार्ट लगा के और हर एक कैंडल को देखते हो, हर कैंडल को देखते हो। और जितने दिनों तक दोस्तों आप कैंडल को देखोगे आपको ना उतना ही कैंडल बुलाएंगे, आजा आजा ट्रेड। हर एक कैंडल आपको ये बोलेगी कि आजा ट्रेड दे रही हूँ, आजा आजा एंट्री कर ले। ये कैंडल आपको कॉल साइड बुलाएगी, ये कैंडल आपको पुट साइड बुलाएगी, फिर से आपको ये कैंडल कॉल साइड बुलाएगी, फिर से आपको ये पुट साइड बुलाएगी। लेकिन फिर आपको पता है फंड जीरो हो जाता है लास्ट तक, यानी कि जो प्रॉफिट कमाया वो निकल जाता है। इसलिए मैं ज़्यादा स्टडी पोस्ट नहीं करता हूँ टेलीग्राम पे। अरे भाई एक है सौ दो सौ पॉइंट पचास पॉइंट मिले, रखो, बंद करो, पीसी निकलो, बस सीखने पे फोकस करो, फिर क्या मतलब है। इसलिए ओवर ट्रेडिंग करने से बचे। अगर दोस्तों आप सभी बोलोगे, मेरा बहुत मन है वैसे वीडियो बनाने का, लेकिन अगर आप बोल दोगे तो और साहस आएगा। और मैं एक साइकोलॉजी के ऊपर वीडियो बनाना चाहता हूँ आप सभी के लिए यूट्यूब पे। अगर आप कमेंट करना दोस्तों वीडियो के नीचे, जिस जिसको वीडियो चाहिए साइकोलॉजी के ऊपर, भाई धुआंधार वीडियो हो सकती है। प्लान कर रहा हूँ, बहुत थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट का वीडियो रहेगा, लेकिन ज़बरदस्त। आप बोलते हो ना कि सर डर लगता है ट्रेड में, बड़ा टारगेट बुक नहीं कर पाते हैं, बड़ा लॉस बुक कर लेते हैं, उसके ऊपर ऐसी वीडियो आएगी भाई। अगर आप बोलोगे तो कमेंट कर देना अगर वीडियो चाहिए तो। चलिए दोस्तों निफ़्टी का देख लेते हैं। निफ़्टी में भी अगर आप नौ तीस वाली आपने अगर स्ट्रेटजी भी अप्लाई किया होता तो भाई क्या धुआंधार आपको प्रॉफिट मिला होगा। और यही बोलता हूँ दोस्तों, मैं आपको सेटअप बहुत कम देता हूँ, जैसे ये दिया है नौ तीस का है, ट्रेंड लाइन, बहुत सारे सेटअप दिए तीन चार महीने। अगर आप उन पे भी काम करोगे तो आपको किसी का ग्रुप ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। सेटअप पे काम कीजिए, सेटअप को गाली मत दीजिए एक दो लॉस होने के बाद। रेगुलर काम करोगे तो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट सेटअप दे सकता है। अगर स्टॉप लॉस हिट होता तो छोटा सा होता, लेकिन टारगेट देखिए ऑलमोस्ट तीन गुना फंड कर दिया। तो सेटअप को आप हमेशा अच्छे से एक्सेप्शन को ध्यान में रख के फॉलो कीजिए। अब निफ़्टी में क्या हो सकता है, देखिए अगर फ्लैट ओपन होती है निफ़्टी, फ्लैट ओपन होने के बाद हमको कॉल साइड, सीधा सीधा बात है भाई, कॉल साइड कब जाना है, छह सौ के ऊपर जाना है, ठीक है। ये दो सौ दिन का और पचास दिन का मूविंग एवरेज जब ब्रेक हो जाएगा, तीस चालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डालिए, वन is to हमारा टारगेट हो जाएगा। हम कॉल साइड प्लानिंग तभी करेंगे जब अठारह हज़ार पाँच सौ पचास साठ सत्तर के ऊपर, यानी कि ये जो लेवल है इसके ऊपर यहाँ पे थोड़ा सा रुके, जब ब्रेकआउट देते तब हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता निफ़्टी में कॉल साइड थोड़ा सा अच्छा टारगेट मिलेगा, क्योंकि जैसा कि आपको दिख रहा है फंसी हुई है निफ़्टी भी, थोड़ा सा पुट साइड हमको ज़्यादा टारगेट मिल सकते हैं, यानी कि फ्लैट ओपन हो अठारह हज़ार पाँच सौ के नीचे निकलना शुरू हो जाए। ये इस इसको मत देखिए, ये तो बस वैसे बन गया क्योंकि रिकवरी आई लास्ट में, इतनी इतनी ह्यूज सेलिंग के बाद रिकवरी आ जाती है। फर्स्ट पुल बैक में हम बाय नहीं करते हैं, यानी कि गिरी फर्स्ट पुल बैक आया, हो सकता है ये प्राइस एक्शन बन जाए, तो हम क्या करेंगे, अगर बिल्कुल सेफ ट्रेडर हो तो अठारह हज़ार चार सौ पचास साठ के नीचे जाने के बाद आप पुट साइड जा सकते हो, अगर थोड़े से थोड़े से सेफ ट्रेडर हो तो। और अगर रिस्की ट्रेडर हो तो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ के नीचे जैसे फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद अठारह हज़ार पाँच सौ के नीचे ऐसे प्राइस एक्शन बनाना, दिन का लो टूटना शुरू हो सकता है, हो जाता है, तो हम तीस चालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वन टू हमारा टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। बाकी आपको ऑप्शन चेन में भी अच्छे से समझ में आएगा। अच्छा, gap down gap gap up की सिचुएशन में दोस्तों क्या करेंगे, मैं एक बार आपको थोड़ा सा चार्ट छोटा करके बताता हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि ये जो लेवल है ये वाला, जहाँ से एकदम से बाइंग अपनी हुई, इसको टेस्ट करनी आए मार्केट आ सकती है। कौन सा लेवल है, अठारह हज़ार तीन सौ पचास का है। तो प्लानिंग कैसे रहनी चाहिए, मान लीजिए गैप डाउन ओपन होती है अठारह हज़ार चार सौ चालीस चार सौ अस्सी इस रेंज में, ठीक है। तो एक जो पंद्रह मिनट की हमारी पहली कैंडल होगी, हम नौतीस वाली स्ट्रेटजी अप्लाई कर ले कर सकते हैं। पहली पंद्रह मिनट की कैंडल जो होगी उसका अगर लो ब्रेक हो रहा है तो उसका हाई स्टॉप लॉस डाल के और सौ पॉइंट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन प्राइस एक्शन बनने देना, प्रॉपर प्राइस एक्शन लो टूटने के बाद थोड़ा सा वेट करना। ऐसा नहीं है कि लो टूटने के बाद अचानक से रिकवरी, लो टूटते ही नहीं जाना है, थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनने दिया करो, थोड़ा सा नीचे रहने दिया करो मार्केट को। हाँ, अगर आपको दिख रहा है कि दिन का लो टूट गया और नीचे ही रुक रही है तो आप फिर जा सकते हो। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपनिंग में एक बुलिश कैंडल बन जाती है इस टाइप की, इस इस सपोर्ट के आसपास, तो उस कैंडल का अगर हाई ब्रेक होता है, लो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और वन is to to हमारा टारगेट हो जाएगा। जितना हमारा स्टॉप लॉस होगा उसका दो या तीन गुना हमारा टारगेट हो जाएगा। हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। गैप अप की सिचुएशन में दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, लेकिन पचास और दो सौ दिन की मूविंग एवरेज के ऊपर अगर गैप अप ओपन हो रही है तो फिर थोड़ा सा मुश्किल है। ऐसा हो सकता है मान लीजिए इस रेंज में गैप अप ओपन हो, अगर बुलिश कैंडल पहले ही बुलिश कैंडल बन जाती है और उस दिन का हाई अगर ब्रेक हो रहा है तो दिन का लो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का, और पहला टारगेट हमारा अठारह हज़ार छः सौ पचहत्तर का, सात सौ का, ये हमारा टारगेट पहला हो जाएगा। हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ हो सकती है, गैप अप ओपन होने के बाद थोड़ा सा नीचे आए, नीचे आने के बाद अगर फिर से रिकवरी करती है इस जोन के आसपास, यानी कि अठारह हज़ार पाँच सौ तीस चालीस के आसपास से अगर रिकवरी करती है तो यहाँ पे एक बुलिश कैंडल देख के हम कॉल साइड फिर भी ट्रेड प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर बड़ा गैप ओपन हो जाती है इस किसी रेंज में और नेगेटिव कैंडल बन जाती है तो आज की तरह हम नौतीस वाली स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे, दिन का हाई स्टॉप लॉस, और जब दिन का लो ब्रेक होकर हल्का सा प्राइस सेक्शन बनेगा, एक्सेप्शन को फॉलो करके तीस चालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के, दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के, और वन is to to हमारा टारगेट हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं, ठीक है। गैप डाउन की सिचुएशन में भी एक चीज़ याद रखना दोस्तों, अगर यहाँ पे गैप डाउन ओपन होती है तो एकदम से ट्रेड नहीं लेना, थोड़ा सा ऊपर जा जा सकती है, ऊपर जाने के बाद फिर से दोपहर बाद नीचे आ सकती है। निफ़्टी बैंक निफ़्टी में मैं कल क्या प्लानिंग कर रहा हूँ, ओपन होने के बाद चाहे फ्लैट ओपन हो, थोड़ा सा ऊपर जाए, साइडवेज हो, साइडवेज होने के बाद ब्रेकडाउन दे, ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर पचास दिन का मूविंग एवरेज, दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है और bank Nifty all time high पे है और रेसिस्टेंस है, तो इसलिए मैं ये प्लानिंग कर रहा हूँ। अगर मैं ऑप्शन चेन दोस्तों आपको दिखाऊँ, ऑप्शन चेन में भी आपको ये निफ़्टी का है बिल्कुल क्लियर दिख जाएगा, ज़्यादा कुछ ऑप्शन चेन में देखने की जरूरत नहीं। आप अगर देखोगे तो जो मंदड़िए बैठे हैं, पुट कॉल राइटर हैं बहुत ज़्यादा, हर स्ट्राइक प्राइस में बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप कॉल राइटर को देख पुट राइटर को देखोगे तो हर स्ट्राइक प्राइस में बहुत कम है। अगर इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैं आपको दिखाऊं, अठारह हज़ार पाँच सौ का <coughs> अठारह हज़ार छः सौ का जो है वो इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस होने वाला, तकरीबन दुगने हैं, तकरीबन मंदी वाले दुगने हैं। तो इस रेंज में आपको एक नेगेटिव कैंडल बन जाती है, मिल जाती है अठारह हज़ार छः सौ, जहाँ पे पचास और दो सौ दिन की मूविंग एवरेज है, तो हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। यहाँ से मार्केट वापस नीचे जा सकती है। और कॉल साइड दोस्तों हम कब जाएंगे, कॉल साइड का जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है अठारह हज़ार चार सौ का, अठारह हज़ार तीन, हर सौ पॉइंट पे दोस्तों आपको रिकवरी अगर कैंडल मिलती है तो हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो कुछ खास है नहीं, अगर पुट साइड है ना जो रोकने के लिए बैठे नहीं है पुट राइटर। देखिए बैंक निफ़्टी का देखें, बैंक निफ़्टी में तो भाई बिल्कुल फाइट चली हुई है, बराबर बराबर की टक्कर है, कांटे की टक्कर है। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो कॉल राइटर बहुत ज़्यादा है। अठारह हज़ार छः सौ पे बावन हज़ार हैं, चवालीस हज़ार है, बिल्कुल कांटे की टक्कर है। अठारह हज़ार पाँच सौ का देखिए जो लेवल मैंने आपको बताया था, इस पर भी कांटे की टक्कर है। अगर इसके नीचे निकलना शुरू करते तो हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और अगर अट्ठारह हज़ार सात सौ के ऊपर निकलना शुरू करती है, आठ सौ आठ सौ के ऊपर निकलना शुरू करती है, क्योंकि देखिए सात सौ और आठ सौ पे क्या है, अठहत्तर हज़ार सत्तर हज़ार है, यहाँ पे बहुत कम है। तो अगर इस आठ सौ से ऊपर निकलना शुरू करती है बैंक निफ़्टी तो ये लोग ट्रैप हो जाएंगे और फिर आपको चवालीस हज़ार के लेवल देखने को मिल सकते हैं। और चवालीस हज़ार पे कोई नेगेटिव कैंडल मिल जाए तो हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। सिंपल सा एनालिसिस है ऑप्शन चेन का भी। तो ऐसे दोस्तों आप कल के लिए प्लानिंग कर सकते हो। मुझे लगता है कल थोड़ा सा साइडवेज मार्केट रह सकती है क्योंकि फंसी हुई है निफ़्टी बैंक निफ़्टी, और दोपहर बाद ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट हो सकता है। तो दोस्तों वीडियो आज का यहीं तक था। कैसा लगा आपको वीडियो मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। एक प्यारा सा कमेंट छोड़ के जरूर जाएं तो ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता। हाँ, साइकोलॉजी के ऊपर वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करें। अगले हफ्ते या इस हफ्ते के अंदर अंदर मैं वो वीडियो लेके आ जाऊंगा जैसे भी मुझे समय मिलता है। तो अगर आप नए हो दोस्तों इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। और अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी, जय हिंद।